Hello members, welcome back to own channel StockMarket Funda में। अब देखो यहाँ पे एसीसी के बहुत ही शानदार नंबर है और after the result during the market ये स्टॉक 12% अपसाइड जाता हुआ दिखाई दिया। अगर आप बात करने जाए मंथली चार्ट पे तो near by life time high के पास पहुंच चुका है। अब देखो मार्केट में हुआ क्या है, अदानी के स्टॉक्स और कितना जा सकता है, जिनको नहीं पता है भाई एसीसी अंबुजा भी अदानी का हो चुका है और ये और मोमेंटम कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट आया है और फ्यूचर की कमेंट्री बहुत ज्यादा पॉजिटिव है। ठीक है, तो हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे क्या हो सकता है आगे की स्ट्रेटेजी। और हाँ, अदानी पावर के भी रिजल्ट आ चुके हैं, वो भी काफी तक स्ट्रॉन्ग है, लेकिन हम लोग अलग से एक वीडियो बना के प्रॉपर डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर? चलो फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। अब देखो मैं वीडियो शॉर्ट में रखूंगा, इंपॉर्टेंट रखूंगा, लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट करें तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन हिट कर देना, ताकि हमारी रेगुलर अपडेट्स आप तक जरूर पहुंचे। ठीक है, चलिए पॉइंट पे आ जाते हैं। अब देखो शॉर्ट एंड सिंपल में प्रॉफिट 378% से बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। स्टॉक 6% यहाँ पे लाइव मार्केट में बढ़ा था, लेकिन अभी 12% की अप्रोक्सीमेटली क्लोजिंग आती हुई दिखाई दी है। देखो यहाँ पे प्रॉफिट देखो, सी 100 करोड़ का प्रॉफिट था जो अभी बढ़ के 500 करोड़ का हो चुका है। लास्ट क्वार्टर में 388 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। ठीक है, तो प्रॉफिट काफी स्ट्रांग है। तो देखो अगर वन शॉट में पूछने जाएगा सर रिजल्ट कैसे, मैं बोलूंगा बहुत ही स्ट्रांग एवरग्रीन रिजल्ट है। सेकंड नंबर का क्वेश्चन आता है इन्वेस्टर्स का, सर क्या अभी बेस्ट एंट्री बन सकती है स्टॉक के अंदर? देखो शॉर्ट एंड सिंपल में वैसे बन तो सकती है, लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया था कि देखो अगर आपको अदानी ग्रुप के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना है तो जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है आप उसको फोकस करो। ठीक है, मान लो कोई भी एबीसी बंदा आके यहाँ पे पैनिक करवा गया कि भाई हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई और यहाँ पे बोला कि भाई इतना खराब है फलाना ढिमकाना और स्टॉक क्रैश हो गया, तो आप स्टॉक के फंडामेंटल्स देखो। ठीक है, एसीसी अंबुजा के फंडामेंटल्स में प्रॉब्लम थी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, उनका सीमेंट बिक रहा था, अभी भी बिक रहा है। ठीक है, ग्रोथ पहले भी थी, अभी भी है। इवन आप यहाँ पे अदानी पावर का देखोगे तो अदानी पावर की जो अभी नंबर आए थे, सी यहाँ पे अदानी पावर के नंबर, ये भी काफी तक स्ट्रॉन्ग है। 7 की ईपीएस पे ये ट्रेड करता है पर क्वार्टर में, और इसका पीई कितना है, सिर्फ 9 का पीई है। ठीक है, तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी में आपको पैनिक नहीं करना है, उल्टा गिरावट में खरीदारी का सोचना है। ठीक है, ऐसा नहीं सोचोगे भाई ये रोज गिरेगा, ठीक है, और ये जीरो हो जाएगा। तो हमेशा याद रखो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी पकड़ो। आई बात समझ में? हाँ, थोड़े वॉलेटाइल होगा अदानी के साथ साथ, लेकिन जिस तरह से रिजल्ट आते हैं उसके बाद बड़े प्लेयर्स वापस आएंगे, ये बात ध्यान में रखिएगा। और आज ये एग्जाम्पल मिल चुका है। आई बात समझ में? ओके, पॉइंट नंबर 2 मैंने आपको समझा दिया कि यहाँ पे क्या फ्रेश एंट्री बन सकती है। देखो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ सकते हैं, लेकिन जहां तक मेरा एनालिसिस है, स्टॉक ने टेक्निकल चार्ट पे ब्रेकआउट कर दिया है। 2400 का एक ब्रेकआउट था, वो भी ब्रेकआउट कंफर्म हो चुका है। अब स्टॉक का फाइनल रेजिस्टेंस यहाँ पे हो चुका है, वो है देखो अराउंड 2700 के आसपास। जैसे ये ब्रेक होता है स्टॉक सीधा 3500 4000 तक की मोमेंटम करता हुआ आपको दिखाई दे सकता है।
ठीक है, समझ में नहीं बातें? अब देखो समझो बात को, मैं आपको एक स्टॉक बताना चाहूंगा, अल्ट्राटेक सीमेंट। माना जा रहा है कि ये जो स्टॉक के रिजल्ट आए थे एसीसी के, ठीक है, एसीसी के, उससे बेटर रिजल्ट, माफ कीजिएगा, अल्ट्राटेक सीमेंट से बेटर रिजल्ट एसीसी का है। किसके? एसीसी के बेटर रिजल्ट है। तो आप देखो अल्ट्राटेक सीमेंट पहले जो गिरा था, ठीक है, एसीसी के साथ, उसके बाद अल्ट्राटेक सीमेंट ने तो कितना बड़ा हाई मारा है, ठीक है, 8000 को क्रॉस करके 10000 को क्रॉस किया, तो एसीसी को क्रॉस नहीं करना चाहिए था, ठीक है, कम से कम ये स्टॉक्स 3200 पे करंट टाइम पे ट्रेड करना चाहिए था एज पर द जितने सीमेंट स्टॉक्स मोमेंटम करते हुए दिखाई दिए। और अल्ट्राटेक सीमेंट से तो बेटर रिजल्ट है, तो उससे ज्यादा ट्रेड करना चाहिए था। तो इसकी जो फेयर वैल्यू बैठती है बहुत ज्यादा हाई पे बैठती है, तो इसको रडार पे आपको जरूर रखना चाहिए। हाँ, वॉलेटिलिटी होगी, अदानी ग्रुप की न्यूज आती रहती है तो वॉलेटिलिटी होगी, लेकिन पैनिक करोगे हाथ में कुछ नहीं आने वाला है, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है। हमेशा याद ये रखो, देखो मार्केट में एलिगेशंस लगाने के लिए बहुत आते हैं। अगर आप मान लो आप यहाँ पे करोड़पति होते हैं ना, तो आपको खींचने के लिए बहुत सारे लोग बैठे रहते हैं, टांग खींचने के लिए बोलते हैं ना, ठीक है, आप भी जानते होंगे डेफिनेटली, आपकी भी कोई ना कोई टांग खींचता होगा। तो हमेशा याद ये रखो कि उसको नजरअंदाज करो, स्टॉक के कंपनीज के फंडामेंटल देखो, आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा आपको करना क्या है। आई बात समझ में? चलिए अगला पॉइंट पे हम लोग डिस्कस करते हैं। अब देखो समझो बात को, मान लो सर करंट रिजल्ट अच्छे हैं, ध्यान से सुनना क्योंकि मैं हमेशा आपको सभी चीजें सिखाता हूं, मार्केट में एनालिसिस क्या करनी है, रिजल्ट कैसे हैं और फ्यूचर ग्रोथ क्या रहने वाला है, ठीक है। तो ये तो बता दिया रिजल्ट अच्छे हैं। अब मुद्दा ये आ जाता है क्या फ्यूचर रिजल्ट अच्छे हो सकते हैं, यानी कि आने वाला quarter, quarter two, quarter March quarter positive होगा कि नहीं होगा, वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो कंपनी ने खुद अभी कमेंट्री की है, यानी कि ये रिजल्ट आने के बाद बोलते हैं ना एक मीट होती है, एनालिसिस मीट, तो डेफिनेटली यहाँ पे बोला गया है कि कंपनी का ग्रोथ ट्रेमेंडस रह सकता है, पॉजिटिव रह सकता है। देखो यहाँ पे ये स्क्रीनशॉट ले लेना, आपको काम आएगा, ठीक है। तो कंपनी के जो डायरेक्टर है उन लोगों ने क्या बोला है, तो कंपनी का परफॉर्मेंस लास्ट 12 महीने में पूरा टर्न अराउंड हुआ है, ठीक है। कंपनी अभी जो अदानी ने यहाँ पे कैपेसिटी इंक्रीज की है उसका काफी तक बेनिफिट हुआ है और माना जा रहा है इनका रेवेन्यू, अब देखो समझो बात को, इनका रेवेन्यू ग्रोथ, ठीक है, और वॉल्यूम सस्टेन रह सकता है। क्या सस्टेन रह सकता है, यानी कि जो बोलते हैं ना ups and downs profit growth में, ऐसा नहीं, सस्टेन रहेगा, ये ग्रोथ ऊपर गया है तो ये सस्टेन रहेगा, ठीक है। तो शॉर्ट एंड सिंपल में आपको ज्यादा पैनिक करने की जरूरत नहीं है, इसका ग्रोथ पॉजिटिव रहने की आगे जाके उम्मीद है। अभी इनके जो मार्जिन थे वो 8% थे पहले, अभी 18% आते हुए दिखाई दिए है, ठीक है। कंपनी ने यह भी बोला है कि इनका जो डिमांड है इंडिया में आ, सीमेंट की वो बढ़ती हुई दिखाई दी है। इवन आप लोग जानते हैं कि बजट में हमेशा इंफ्रा सेक्टर को फोकस किया जाता है, इंफ्रा सेक्टर के लिए सीमेंट चाहिए होता है और गवर्नमेंट सीमेंट का ऑर्डर्स जो होता है जनरली क्या किसको करता है ये आपसे मैं, मेरे से बेटर आप जानते हैं, समझ में आ रही बात है। तो कंपनी ने क्या बोला है कि इसका आगे जाके जो ग्रोथ होगा वो 7 से 8% कंटिन्यू रहता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि इनके पास काफी तक बड़े-बड़े इंफ्रा के और रेसिडेंशियल हाउसिंग प्रोजेक्ट्स यहाँ पे मौजूद है, यानी कि इसका फ्यूचर ग्रोथ अभी भी पॉजिटिव रहता है, आने वाला क्वार्टर भी पॉजिटिव रह सकता है।
ठीक है, अब मुद्दा ये आ जाता है सर मान लो पॉजिटिव तो रह सकते हैं आने वाला क्वार्टर, लेकिन आ, क्या मार्जिन सस्टेन रह सकते हैं? एक क्वेश्चन होता है, मार्जिन सस्टेन रह सकते हैं। तो कंपनी ने ये बोला है कि आने वाले क्वार्टर में भी इनके मार्जिन रह सकते हैं। देखो आने वाले कुछ क्वार्टर्स, एक क्वार्टर नहीं कुछ क्वार्टर्स, इनमें जो यहाँ पे इनका जो पावर एंड फ्यूल कॉस्ट होता है वो दस परसेंट से गिरा है। ठीक है, और टोटल एक्सपेंसेस आप देखोगे तो यहाँ पे वो भी 1.5 परसेंट से गिरा है। इसकी वजह से इनका आने वाला क्वार्टर भी मार्जिन को मेंटेन रख सकता है, सस्टेन रख सकता है। हाँ मान लो यहाँ पे अभी साढ़े अठारह परसेंट का मार्जिन है, तो मे भी शायद सोलह से बीस परसेंट के बीच में कुछ मार्जिन रह सकते हैं आने वाले क्वार्टर में भी। तो अगर मान लो इतना ज्यादा ग्रोथ रहता है, डिमांड्स भी है, मार्जिन भी मेंटेन रह सकता है, तो भाई स्टॉक में क्या प्रॉब्लम होने वाली है? ठीक है, स्टॉक में क्या प्रॉब्लम रहने वाली है? आप देख सकते हैं यहाँ पे उल्टा माना गया है कि यहाँ पे अल्ट्राटेक सीमेंट से बेटर इसके नंबर आते हुए दिखाई दिए ड्यू टू प्राइस हाइक ने वो सभी चीजें। आई बात समझ में? तो शॉर्ट एंड सिंपल में एसीसी के नंबर काफी फाड़ू है, काफी स्ट्रॉन्ग है, इसकी वजह से बंदे ने दम बताया, आज दस परसेंट की मोमेंटम करता हुआ दिखाई दिया। और मैं बताना चाहूंगा ये स्टॉक अपने सर्किट को ब्रेक कर गया, दस परसेंट की सर्किट थी, उसके बाद पंद्रह पंद्रह मिनट के बाद सर्किट वापस ओपन हुई। जिनको नहीं पता है सर्किट सर सर्किट क्यों ओपन हुई, तो जनरली जो F&O एक्टिव स्टॉक्स होते हैं, ठीक है, जहां पे फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेड किया जाता है, बस वही स्टॉक में सर्किट ओपन होती है। लेकिन कितने मिनट बाद, अराउंड पंद्रह से बीस मिनट के बाद सर्किट ओपन होती है और आप देख सकते हैं उसके बाद स्टॉक यहाँ पे डी हाई के आसपास क्लोजिंग देने की कोशिश की है। ठीक है, समझ में ही बात है। तो शॉर्ट एंड सिंपल में बंदे में आपको नजर जरूर रखनी चाहिए। स्टॉक हाई चांसेस है स्टॉक तीन हजार, तीन हजार दो सौ और ऊपर, उससे ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकते हैं। लेकिन देखो आप मान लो सर मैं मंडे एंट्री कर लो, कल तो छुट्टी है, फ्राइडे छुट्टी है, ठीक है, आप मान लो सर मैं मंडे एंट्री कर लो, स्टॉक गिर गया दो परसेंट, तो मैं क्या करूं? ठीक है, तो भाई ट्रेडिंग ही मत करो, स्टॉक में ट्रेडिंग करने के लिए नहीं बना है। ठीक है, शेयर मार्केट में आप ट्रेडिंग उसको अलग प्रायोरिटी दो, इन्वेस्टमेंट की सोचो। ठीक है, मार्केट में ट्रेडिंग करोगे ज्यादातर लॉस ही होगा, तो इन्वेस्टमेंट का सोचो, दो तीन परसेंट ऊपर नीचे होते रहते हैं। ठीक है, अगर आपको ग्रोथ पे फोकस है, अगर आपको एनालिसिस पे फोकस है, तो क्या टेंशन लेना। ठीक है, आप देखो ध्यान से समझो, अब तक का सबसे हाईएस्ट ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे एसी ने पोस्ट किया है। आप डेफिनेटली यहाँ पे इनका प्रॉफिट देख सकते हैं, सिंस 2020 इनका सबसे हाईएस्ट एवर प्रॉफिट है। ठीक है, सबसे हाईएस्ट एवर ईपीएस है। तो टेंशन नहीं लेना है, स्टॉक यहाँ पे चांसेस से ऊपर जा सकते हैं। तो अभी माना भी जा रहा है कि यहाँ पे अंबुजा को भी ये लेके जा सकता है। ठीक है, अंबुजा भी आप देखोगे यहाँ पे जहां से ये स्टॉक क्रैश हुआ था, ठीक है, जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी उसके बाद जो स्टॉक क्रैश हुआ था, ये स्टॉक उसको ऑलमोस्ट ये हाई क्रॉस करता हुआ दिखाई दिया और चांसेस ये और क्रॉस करेगा। ठीक है, तो इसके भी लेवल्स आप ये समझो कम से कम साढ़े सात सौ आठ सौ तक के भी लेवल्स आ सकते हैं। इसका रिजल्ट करीब करीब फर्स्ट जनवरी को है, if I am not wrong. Result के बाद हम लोग इसको स्टडी अलग से करेंगे, लेकिन एसीसी तो ज्यादा बेटर हो चुका है, तो इसको प्रायोरिटी आप रखना चाहते हैं रख सकते हैं।
ठीक है। तो होप आज का वीडियो समझ होगा, पसंद आएगा, और अगर कोई डाउट रहता है कमेंट कर देना। एंड स्टिल वापस बोलूंगा, देखो मार्केट में कोई ना कोई एबीसी न्यूज छापते रहते हैं, ठीक है। आपको कंपनी के फंडामेंटल्स उसको स्टडी करना चाहिए, ठीक है। ज्यादा पैनिक करोगे तो हाथ में लॉस ही आने वाला है, वो बात ध्यान में जरूर रखिएगा, ठीक है। लोग लॉस में ज्यादा एग्जिट करते हैं बजाय प्रॉफिट में, वो आप सोचिएगा जरूर एक बार के लिए। मान लो आपका पचास परसेंट लॉस हो जाता है, आप पहले एग्जिट करते हैं, ठीक है। तो थोड़ा स्टडी कीजिएगा, समझेगा। एंड बाकी देखो अगर दूसरे वीडियोस नहीं देखते जाके जरूर देखिएगा। हम लोग ने यहाँ पे कल आईएफसीआई डिस्कस किया था कि स्टॉक और ऊपर जा सकते हैं, आज दस परसेंट की सर्किट है। एचएफसीएल भी हम लोग ने डिस्कस किया था, आज स्टॉक का हाई एक सौ आठ के आसपास था, ठीक है। तो आप जाके जरूर वीडियो देखिए, आपके बहुत बहुत काम आ सकता है। एंड अगर आपको Demat अकाउंट ओपन करना है तो हमारे लिंक से आप Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इसके लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स में प्रोवाइड कर दूंगा। आप हमारे पूरा कम्युनिटी का हिस्सा भी बन सकते हैं, जहां पे हम लोग डिस्कस करते रहते हैं कौन से स्टॉक में ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया, कौन से स्टॉक में और मोमेंटम आ सकती है, ऐसा हम लोग डिस्कस करते रहते हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली अगर इंटरेस्टेड है जाके ज्वाइन जरूर कर सकते हैं कम्युनिटी को। क्लियर, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।